और आज की जो कविता है मेरी वो सारे भाइयों के लिए है, पिताओं के लिए है, कुल मिलाकर लड़कों के लिए है। लड़कियों पर बहुत कविताएं सुनी हैं, सुनी है या नहीं सुनी है? सुनी है। मैं लड़कों पर सुनाती हूँ। बुरा तो सब कह देते हैं लड़कों को, मैं उनकी कुछ अच्छाई और सच्चाई बताती हूँ। उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। उनमें भी वही भावनाएं जो हम में होते हैं, सारी लड़कियों में होते हैं, उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते हैं। अनजान शहर अनजान है रास्ते, जब लड़के बाहर जॉब के लिए जाते हैं तो वो पंक्तियाँ मैंने लिखी हैं। अनजान शहर अनजान है रास्ते, अपनों से दूर चले आए हैं हम अपनों के ही वास्ते। परिवार जैसा सुख नहीं है यहाँ, परिवार जैसा सुख नहीं है यहाँ, फिर भी कहते हैं कि खुश हैं हम। कभी माँ के प्यार तो कभी पिता की डांट के लिए भी तरसते हैं हम। और कौन कहता है कि लड़के रोते नहीं हैं, कौन कहता है कि लड़के रोते नहीं हैं, लेकिन जब रोते हैं तो बादलों की तरह बरसते भी हैं हम। कभी चोट लगने पर माँ की गोद में सर रखकर जो रोते थे, कभी चोट लगने पर माँ की गोद में सर रखकर जो रोते थे, आज ये वही लड़के हैं जो खुद कपड़े बर्तन धोते हैं। आज ये वही लड़के हैं जो खुद कपड़े बर्तन धोते हैं। कभी माँ के हाथों से खाया करते थे जो खाना, आज खुद बनाकर जला भुना बेस्वाद खाया करते हैं। और लोग तो यूं ही कह देते हैं, पर लड़के कहाँ स्ट्रांग होते हैं। उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं, उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते हैं। घर के काम घर के काम और अपनी पढ़ाई को भी देखते हैं, घर के काम पढ़ाई को भी देखते हैं। ज़रूरी नहीं कि फ्री टाइम में ये वेले ही बैठते हैं। घर के काम और अपनी पढ़ाई को भी देखते हैं, ज़रूरी नहीं कि फ्री टाइम में ये वेले ही बैठते हैं। परिवार की खुशियों की खातिर परिवार से ही दूर रहते हैं, परिवार की खुशियों की खातिर परिवार से ही दूर रहते हैं। और कहने को तो हम कुछ भी कह देते हैं, पर लड़के भी घर को बहुत मिस करते हैं। उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते हैं। माना कि ये अपनी समस्याएं किसी को नहीं बताते, माना कि ये अपनी समस्याएं किसी को नहीं बताते, इसका मतलब ये नहीं कि इनके जीवन में खुशी है। माना कि ये अपनी समस्याएं किसी को नहीं बताते, इसका मतलब ये नहीं कि इनके जीवन में खुशी है। गम, दर्द, तनाव, तन्हाई, गम, दर्द, तनाव, तन्हाई, ये भी इन सब से गुजरते हैं, फिर भी कभी नहीं कहते कि हम दुखी हैं।
लड़कियां तो यूं ही कह दिया करती हैं, शुक्रिया, लड़कियां तो यूं ही कह दिया करती हैं कि लड़कों तो लड़कों को तो खुली छूट है, हर चीज़ की खुली आज़ादी है। लड़के इस मामले में बड़े लकी होते हैं। लड़कों को तो हर चीज़ की खुली आज़ादी है, लड़के इस मामले में बड़े लकी होते हैं। पर उन्हें ये भी समझना चाहिए कि लड़के भी अपनी बनाई हुई सीमाओं से खुद बंधे होते हैं और उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते हैं। कभी जिनके रहने के लिए पूरा घर तक कम पड़ जाया करता था, कभी जिनके रहने के लिए पूरा घर तक कम पड़ जाया करता था, कभी जिनके कमरे में बहनों और भाइयों को भी जाने का अधिकार नहीं था, आज ये वही लड़के हैं जो परिवार से दूर एक कमरे में ही गुजारा करते हैं। आज ये वही लड़के हैं जो परिवार से दूर एक कमरे में ही गुजारा करते हैं। और यूं तो हम कुछ भी कह देते हैं पर लड़के भी घुट घुट कर जीते हैं। यूं तो हम कुछ भी कह देते हैं पर लड़के भी घुट घुट कर जीते हैं, उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते। शुक्रिया। कभी पैदल चलकर बस के पैसे बचाते हैं, कभी पैदल चलकर बस के पैसे बचाते हैं, तो कभी एक वक्त का खाना खाकर शाम भूखे ही सो जाते हैं। कभी पैदल चलकर बस के पैसे बचाते हैं तो कभी एक वक्त का खाना खाकर शाम भूखे ही सो जाते हैं। लड़के कुछ इस तरह माँ, बहन, बेटी, पत्नी और प्रेमिका के तोहफे के लिए पैसे बचाते हैं। माँ, बहन, बेटी, पत्नी और प्रेमिका के तोहफे के लिए पैसे बचाते हैं। और यूं तो हम समझते हैं कि लड़कों का जीवन आसान है, यूं तो हम समझते हैं कि आसान है, पर ये तो वही जानते हैं कि वे किस किस परेशानी से गुजरते हैं। ये तो वही जानते हैं कि वे किस किस परेशानी से गुजरते हैं और उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते। पिता, भाई, पति, प्रेमी, पिता, भाई, पति, प्रेमी हर किरदार को बखूबी निभाते हैं। पिता, भाई, पति, प्रेमी हर किरदार को बखूबी निभाते हैं। कितना भी बोझ क्यों ना हो कंधों पर, वे कभी नहीं जताते हैं। थक हार कर भी कभी नहीं कहते कि थक गया हूँ मैं, थक हार कर भी कभी नहीं कहते कि थक गया हूँ मैं। कुछ इस तरह घर की हर जिम्मेदारी को बखूबी निभाते हैं। कुछ इस तरह घर की हर जिम्मेदारी को बखूबी निभाते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के भी काम से जी चुराते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के काम से जी चुराते हैं और उनमें भी वही भावनाएं, वही संवेग होते हैं। फिर कैसे कह देते हैं हम कि लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग होते हैं।
पिता को बेटी की, पिता को बेटी की, भाई को बहन की विदाई पर रोते मैंने देखा है। कभी ठहाकों की हंसी में भी इनको भावुक होते मैंने देखा है। देखा है इनको भी अश्रुओं से दृग धोते हुए मैंने, देखा है इनको भी अश्रुओं से दृग धोते हुए मैंने। कभी लड़के भी माँ से लिपट कर सिसक सिसक कर रोते हैं, उनमें भी वही भावनाएं वही संवेग होते हैं। और कैसे कह देते हैं हम कि लड़के रोते नहीं, बहुत स्ट्रांग। चार पंक्तियाँ आज के प्रेम के लिए, क्योंकि आज के प्रेम का कोई भरोसा नहीं है <laughs> भरोसा नहीं है। वो शिव जी पार्वती, इन्होंने बड़ी प्रतीक्षा की थी, राम सीता जी ने, राधा कृष्ण ने, ऐसे ही, लेकिन आज के प्रेम का भरोसा नहीं है। तो वो मैं उस प्रेम पर प्रश्न चिन्ह चिन्ह अंकित करती हूँ, सुनिए। जैसे राधा श्याम की हो गई, जैसे राधा श्याम की हो गई, सीता जैसे राम की हो गई, शक्ति शिव की हुई अर्धांगिनी, शक्ति शिव की हुई अर्धांगिनी, क्या आज भी प्रेम की यही है कहानी, या फिर है ये महज बात पुरानी? बहुत बहुत शुक्रिया।